तो गाइज़ अगर आपके पास साइकिल है और आप लॉन्ग राइड्स करते हैं तो बहुत चांसेस हैं कि कभी ना कभी आपकी साइकिल बीच रास्ते में पंचर हो जाए। और जो लोग लंबी राइड करते हैं, वहाँ पे पंक्चर की शॉप्स आपको रेयरली मिलेगी। तो बेटर ये है कि आप अपने साथ एक Puncture Kit ज़रूर रखिए। और Puncture Kit में क्या क्या टूल्स लगते हैं, आज उन पे डिस्कशन करेंगे। तो मेरे सामने सारे मैंने टूल्स रखे हैं और आप देखेंगे तो ये टूल्स आपको अमेज़ोन पे भी मिल जाएगा। और मेरे ख्याल से अगर आप लोकल शॉप से जाके ये टूल्स मांगेंगे तो आपको इजी प्राइस में और बजट प्राइस में आपको मिल जाएगा। तो डिस्कस करते हैं क्या क्या। तो मान लीजिए आपकी साइकिल बीच रास्ते में पंक्चर हो गई तो सबसे पहले क्या करेंगे, आप उसमें से जो बची कुची हवा है उसके वाल्व से निकालेंगे, उसके बाद वो वाल्व को पुश करके आप ट्यूब के अंदर डाल देंगे और उसके बाद ये टायर लीवर्स कहलाते हैं, इनकी हेल्प से आप ट्यूब को टायर से निकाल लेंगे। पहले तो आप ट्यूब को आप जो रिम है उससे अलग करेंगे और उसके बाद टायर ट्यूब निकालेंगे। अब ये प्लास्टिक्स के भी आते हैं, जैसे कि आप डीकैथलॉन ब्रांड का देखेंगे तो ये 299 का मिलता है और ये प्लास्टिक्स के रहते हैं। प्लास्टिक उतना ड्यूरेबल नहीं है, इसलिए मैं कहूँगा आप लोकल शॉप से पता करेंगे तो ये आपको 100 या इवन लेसर प्राइस पे मिल जाएँगे ईजिली। तो अब आपकी टायर ट्यूब निकल गई, उसके बाद आपके पास एक हैंडपम्प होना चाहिए। हैंडपम्प क्यों? क्योंकि आप लेग ऑपरेटेड पंप ले नहीं जा सकते, इसलिए आपके पास एक हैंडपम्प होना चाहिए और ये भी आपको अमेज़ॉन पे या डीकैथलॉन पे मिल जाएगा 400 से 600 रुपीज़ के बीच में। तो इसकी हेल्प से आप टायर ट्यूब में दोबारा हवा भर देंगे। उसके बाद मोस्ट एसेंशियल चीज़ जो आपको नहीं मिलेगी और इसका आपको जुगाड़ रखना पड़ेगा, दो चीज़ है। तो पहला तो है पानी और दूसरा है एक वेसल। तो ये बॉटल पानी आप अपने साथ रखिए या आप अगल बगल से अरेंज कर सकते हैं पानी, और नहीं अरेंज कर पाए तो बेटर है आप दो बॉटल कैरी करिए हमेशा जब भी आप साइकिलिंग करते हैं। एक तो आप उससे हाइड्रेटेड भी रहेंगे, दूसरा आपके ऐसे सिचुएशन पे पानी काम आएगा पंक्चर देखने में। तो और ये एक बाउल रखिए, ये बाउल मैंने प्लास्टिक का रखा है क्योंकि ये लाइट वेट रहता है तो इजी टू कैरी रहेगा। और ऐसा बाउल जैसे आप कभी जोमेटो स्विगी से ऑर्डर करते हैं तो आपको इसमें राइस बाउल वगैरह में ये आपको मिलेगा, तो इसको आप क्लीन करके एज अ एक जुगाड़ रख सकते हैं। इसके लिए कोई अलग से आपको ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। अगर नहीं मिलता है तो आप ले सकते हैं, वैसे ये ईज़िली आपको कहीं ना कहीं से तो मिल ही जाएगा ऐसा प्लास्टिक का बाउल। तो इसमें पानी भर दिया, उसके बाद ट्यूब में हवा भरने के बाद आप एक एक करके इसमें चेक करेंगे और जहाँ पे भी आपको एयर बबल्स मिलेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा वहाँ पे पंक्चर है। अब पंक्चर आपको वो होल मिल गया तो आपको उस पोर्शन पे फाइलिंग करनी है। अब ये फाइलिंग टूल है जो कि सिक्सटी सेवेंटी रुपीज़ का ईजिली लोकल मार्केट से मिल जाता है। मैं इसलिए इसको रखा हूँ क्योंकि ये मुझे काफ़ी ड्यूरेबल लगता है। और बाकी आप एमरी पेपर भी यूज़ कर सकते हैं, बट एमरी पेपर एक ऐसा फ़ाइल कम नंबर का यूज़ करिएगा जिससे कि ज़्यादा ट्यूब में अब्रेशन ना हो जाए। तो आप ये यूज़ करते सकते हैं या एमरी पेपर। वहाँ पे रब करने के बाद आप ये ऐसे पैचेस यूज़ कर सकते हैं, ये भी आपको लोकल रिपेयर शॉप से मिल जाएँगे या आप अमेज़ोन से ऑर्डर कर सकते हैं। बहुत ही चीप रहते हैं, around two rupees one cost करता है। तो उसको आप ये सोल्यूशन उस पोर्शन पे लगाने के बाद ये पैच लगा देंगे, फिर अच्छे से उसको आप इससे ठोक देंगे या किसी भी चीज़ से, फिर दोबारा आप उसको अभी इन्फ्लेट मत करिएगा, फिर आप उसको वैसे ही लगा दीजिए टायर ट्यूब के अंदर। या आपको एक बार और चेक करना है तो आप फिर हवा भर के एक बार फिर से सर्कल राउंड मार के देख लीजिए कि कहीं और पंक्चर तो नहीं है। इतना करने के बाद आप दोबारा उसको टायर के अंदर डाल देंगे और फिर इसके हेल्प से आप फिर से उसको रिम के अंदर डाल देंगे। तो इतनी चीज़ें आपको कैरी करनी चाहिए और फिर आप उसमें एयर भर देंगे तो आपकी साइकिल तैयार हो जाएगी, दोबारा आप उसमें जर्नी कर सकते हैं। बाकी इनको कैरी करने के लिए जैसे इसका होल्डर आता है, इसका होल्डर आता है और आप एक छोटा बैग कैरी करेंगे तो ये चार चीज़ भी आ जाएगी, बट ये बाउल आपको डालना पड़ेगा या तो थोड़ा बड़ा बैग रेडी करना पड़ेगा। अगर आप आ, ऐसा बैग रखे हैं जो कि आपके हैंडल्स में अटैच हो जाता है। अगर मैं क्या करता हूँ, क्योंकि साइकिल मेरी बाहर खड़ी रहती है तो एक चांसेस है थेफ्ट होने का, क्योंकि ये एक एक्सपेंसिव प्रोडक्ट है जो कि आपका पंप है और इवन ये भी अरेंज करने में मुश्किल होगी, मतलब एक दो दिन का तो टाइम लगेगा। इसलिए मैं क्या करता हूँ, इनको सबको एक छोटे से बैग में कैरी करता हूँ। ये मेरा डीकैथलॉन का एक 10 लीटर का बैग है, पैक है, जिसमें पीछे स्ट्रैप दिया हुआ है और सारा मटेरियल इसमें ईजिली आ जाता है। तो ये मैं कैरी करता हूँ। ये आपको टू हंड्रेड रुपीज़ का डीकैथलॉन से मिल जाएगा। बाकी आपके पास कोई अगर अलग बैग रखा है उसमें भी आप सारा प्रोडक्ट रख के उसमें आप बढ़िया से अपने बैग पैक एकदम पीछे लगा के ले जा सकते हैं। तो ये था मेरा कुछ अरेंजमेंट जो कि मैं साइकिल पंक्चर से प्रिवेंशन के लिए यूज़ करता हूँ। मेरे साथ एक दो बार हुआ है। एक बार तो ऐसा हुआ कि ऐसा आ, साइकिल का टायर ट्यूब फटा कि वो रिपेयरेबल नहीं था पंक्चर के थ्रू। तो मेरे पास एक ये एक्सपीरियंस से आया कि एक आपको टायर ट्यूब भी कैरी करना चाहिए। तो पंक्चर के साथ साथ एक टायर ट्यूब भी ज़रूर कैरी करिए अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस जर्नी करते हैं तो। So this was my overall feedback or observation or the experience which I wanted to share with you uh, regarding puncture. And if you have also faced such type of scenarios, do mention what you have done. And if you like the video, please do subscribe to my channel and check out other products that I have reviewed. All those products are very useful in day-to-day usage, and um, these products enhances your productivity. So do subscribe to my channel.